Hello friends, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे YouTube channel all purpose channel में। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं d.el.ed 2nd semester का क्वेश्चन पेपर नंबर सेकेंड, जिसका नाम है प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास। दोस्तों, फर्स्ट पेपर का वीडियो मैंने पहले ही बना रखा है, तो यदि आप नहीं देखे हैं तो उसे भी देख लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों देखिए, जैसा कि हमने फर्स्ट पेपर में भी दिखाया था कि उसका टाइम जो था वो टू our का था और ये जो मार्क्स थे वो फिफ्टी मार्क्स के थे, तो इसमें भी वैसे ही है और इसका भी निर्देश सेम ही दिया गया है कि फर्स्ट जो दिया है वो सभी प्रश्न अनिवार्य है, प्रत्येक प्रश्न के निर्धारित अंक प्रश्न के सम्मुख दिए गए हैं। फिर सेकंड दिया है आपका, इस प्रश्न पत्र में तीन प्रकार के प्रश्न हैं। फर्स्ट जो है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिसको हम बहुविकल्प भी कहते हैं, इसमें से सही विकल्प छांट कर हम अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना होता है। फिर लग, अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर लगभग 25 शब्दों में देना होता है। फिर इसमें एक थर्ड टाइप का जो आता है वो आता है लघु उत्तरीय प्रश्न, इसमें हमें सेवेंटी फाइव वर्ड में आंसर लिखना होता है। तो दोस्तों, मैं जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं केवल क्वेश्चन पढ़ पढ़ के आपको बताती हूँ, तो चलिए इस, इसका भी क्वेश्चन पढ़ के बता देती हूँ। यदि आप लोग को आंसर का वीडियो चाहिए होगा तो हमें कमेंट करके बताइएगा, ताकि हम उसके आंसर्स का भी वीडियो ला दें। तो चलिए दोस्तों, फर्स्ट टाइप जो हमारा था वो है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, यानी कि बहुविकल्पी अर्थात ऑब्जेक्टिव प्रश्न। तो चलिए प्रश्न नंबर फर्स्ट आपका दिया है, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्राविधान संविधान के किस धारा में है? तो ऑप्शन आपका दिया है, वन दिया है धारा ट्वेंटी फाइव, सेकेंड दिया है धारा ट्वेंटी एट, थर्ड दिया है धारा फोर्टी फाइव और फोर्थ दिया है धारा फोर्टी सिक्स। क्वेश्चन नंबर सेकेंड दिया है, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम किस वर्ष बना है? तो इसका ऑप्शन दिया है, एक दिया है सन 2000 में, दूसरा दिया है सन 2009 में, तीसरा दिया है सन 2014 में और चौथा दिया है सन 2015 में। प्रश्न नंबर थर्ड दिया है आपका, चार्ल्स ग्रांट के शैक्षिक प्रयास थे। ऑप्शन नंबर वन दिया है भारत में विद्यालयों की स्थापना, सेकंड दिया है अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा प्रदान करना, थर्ड दिया है फर्स्ट व सेकंड दोनों सही हैं और फोर्थ दिया है आपका उपयुक्त में से कोई नहीं।
क्वेश्चन नंबर फोर्थ दिया है आपका, निःशुल्क और अनिवार्य बाल अधिकार अधिनियम के अंतर्गत चौथे अध्याय में शिक्षकों के दायित्व दिए गए हैं। तो इसमें जो दायित्व दिया गया है वो देखिए क्या है। फर्स्ट, नियमित समय में स्कूल में उपस्थित होना। सेकंड, पाठ्यक्रम के अनुसार पढ़ाना और उसे निर्धारित समय में पूरा करना। थर्ड, प्रत्येक बच्चे की सीखने की योग्यता का आकलन करना। और फोर्थ, उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर फाइव दिया हंटर कमीशन किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर एक, भारतीय शिक्षा आयोग। ऑप्शन नंबर दो, माध्यमिक शिक्षा आयोग। ऑप्शन नंबर तीन, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग। और ऑप्शन नंबर फोर, मुदालियर आयोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया है, कोठारी आयोग का गठन हुआ था, कब हुआ था? सन नाइनटीन थर्टी फाइव से थर्टी सिक्स में। सेकेंड दिया है नाइनटीन फिफ्टी टू से फिफ्टी थ्री में। थर्ड दिया है नाइनटीन फिफ्टी फोर से नाइनटीन फिफ्टी फाइव और फोर्थ दिया है नाइनटीन सिक्सटी फोर से nineteen sixty six. Option question number seven दिया है आपका, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की घोषणा के पश्चात आचार्य राममूर्ति समिति ने अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत किया था। ऑप्शन नंबर वन दिया है 16 दिसंबर 1990 में। ऑप्शन नंबर टू दिया है 15 सितंबर 1989 में। ऑप्शन नंबर थ्री दिया है 6 अप्रैल 1987 में और फोर्थ दिया है 15 अगस्त 1968 में। क्वेश्चन नंबर एट दिया आपका, प्रोफेसर यशपाल समिति से पूर्व किस समिति ने छात्रों पर पढ़ाई का बोझ के लिए चिंता व्यक्त की? ऑप्शन नंबर वन दिया है पटेल समिति ने, ऑप्शन नंबर टू दिया है एनसीईआरटी कार्यदल ने, ऑप्शन नंबर थ्री दिया है आचार्य राममूर्ति समिति ने और ऑप्शन नंबर फोर दिया है उपयुक्त तीनों ने। क्वेश्चन नंबर नाइन दिया आपका एनसीएफ 2005 के अंतर्गत पुनरीक्षित गुणवत्ता विजन के संदर्भ में निम्न दृष्टिकोण चिन्हित किए गए हैं। ऑप्शन नंबर वन दिया है आपका बच्चों के प्रति दृष्टिकोण, ऑप्शन नंबर टू दिया है शिक्षक की भूमिका एवं शिक्षण के प्रति दृष्टिकोण, ऑप्शन नंबर थ्री दिया है शिक्षण विद्या के प्रति दृष्टिकोण और ऑप्शन नंबर फोर दिया है उपर्युक्त सभी। क्वेश्चन नंबर टेन दिया आपका ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड कब प्रारंभ हुआ? ऑप्शन नंबर वन 1964 टू 65 में, ऑप्शन नंबर टू दिया है 1987 टू 88 में और ऑप्शन नंबर थ्री दिया है 1995 टू 96 में, दिया है 2001 टू 2002 में। सॉरी, क्वेश्चन नंबर इलेवन दिया आपका स्कूल चलो अभियान में किस कक्षा तक के बच्चों को आकर्षित करने की योजना थी? ऑप्शन नंबर वन दिया है कक्षा वन टू एट, ऑप्शन नंबर टू दिया है कक्षा नर्सरी से फाइव तक, फिर ऑप्शन नंबर थ्री दिया है कक्षा सिक्स से इलेवन तक और ऑप्शन नंबर फोर दिया है कक्षा टू से फाइव तक। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व ट्वेल्व दिया है स्कूल रेडीनेस कार्यक्रम विद्यालय शिक्षा की तैयारी में निम्न क्षेत्रों पर बल दिया गया है। ऑप्शन नंबर वन व्यक्तिक एवं सामाजिक तैयारी पे, सेकेंड शैक्षिक तैयारी पे, थर्ड मनोरंजनात्मक सृजनात्मक तथा शाब्दिक और शाब्दिक भाषा कौशल और फोर्थ दिया है उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन दिया है राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना एनसीएलपी संचालित की गई। ऑप्शन नंबर वन दिया है नौवीं पंचवर्षीय योजना में, ऑप्शन नंबर टू दिया है आठवीं पंचवर्षीय योजना में, ऑप्शन नंबर थ्री दिया है सातवीं पंचवर्षीय योजना में और ऑप्शन नंबर फोर दिया है उपयुक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन दिया है आपका पोषाहार वितरण योजना को निम्न विचार से प्रारंभ किया गया। फर्स्ट नामांकन संख्या बढ़ाने के लिए, सेकंड समुदाय को शामिल करने के लिए, थर्ड शिक्षकों को व्यस्त करने के लिए, फोर्थ रोजगार बढ़ाने के लिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दिया है हास्य एवं अवरोध को रोकने के लिए तथा संप्राप्ति लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रोत्साहन के अधीन कौन सी सुविधाएं प्रदान की जा रही हैं। ऑप्शन नंबर वन है छात्रवृत्ति, ऑप्शन नंबर टू विद्यालय मध्याह्न भोजन, ऑप्शन नंबर थ्री निःशुल्क पाठ्य पुस्तक ड्रेस और ऑप्शन नंबर फोर उपयुक्त सभी। चलिए दोस्तों, ये हमारे फिफ्टीन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो हो गए। अब हमारा आता है अति लघु प्रश्न। दोस्तों इसकी भी संख्या जो होती है प्रश्न पत्र की तरह इसमें भी फिफ्टीन क्वेश्चन है। तो चलिए जल्दी से क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है दोस्तों, संविधान के अनुच्छेद इक्कीस एक के भाग तीन के अंतर्गत मूल अधिकार में क्या निहित है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, बाल शिक्षा अधिकार नियम के अंतर्गत क्या निजी ट्यूशन की छूट प्राप्त है। क्वेश्चन नंबर एटीन दिया है आपका, कलकत्ता मदरसा की स्थापना कब और किसने की थी। नाइनटीन दिया है, मिशन स्कूलों की चार विशेषताएं लिखिए। ट्वेंटी दिया है, शिक्षा में छनाई सिद्धांत से क्या आशय है। ट्वेंटी वन दिया है, लॉर्ड कर्जन के शैक्षिक नीतियों में शिमला शिक्षा सम्मेलन 1901 को बताइए। ट्वेंटी टू दिया है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1992 में राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था के विषय में क्या कहा गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री दिया है, शिक्षा बिना बोझ के नामक शीर्षक किसके रिपोर्ट में प्रस्तुत की गई, स्पष्ट कीजिए। ट्वेंटी फोर दिया है, N C F T E two thousand nine क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव दिया है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना के अंतर्गत प्रत्येक विद्यालयों के जन विद्यालयों को दी जाने वाली किन्हीं चार वस्तुओं के नाम लिखिए।
ट्वेंटी सिक्स दिया है पी मोस्ट क्या है। ट्वेंटी सेवन दिया है एस ओ पी टी का पूरा नाम लिखिए। Twenty eight N P E G V F L प्राथमिक स्तरीय बालिका शिक्षा योजना क्या है। फिर आपका दिया है ट्वेंटी नाइन जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम डी पी ई पी किस बैंक की वित्तीय सहायता से संचालित किया गया। फिर थर्टी दिया है आपका राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना का क्या उद्देश्य है। अब आइए आपका लघु उत्तरीय प्रश्न दिया है दोस्तों, इसमें इसमें दस प्रश्न होते हैं। तो चलिए थर्टी वन दिया है आपका बच्चों के अधिकार, बाल अधिकार के संबंध में मुख्य प्रावधानों का उल्लेख कीजिए। थर्टी टू दिया है आपका बोर्ड का घोषणा पत्र भारतीय शिक्षा का महाधिकार पत्र कहलाता है, इसकी विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री दिया है कोठारी आयोग के अनुसार शिक्षा का पंचमुखी कार्यक्रम क्या है। क्वेश्चन थर्टी फोर दिया है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। थर्टी फाइव दिया है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 पर टिप्पणी लिखिए। थर्टी सिक्स दिया है संपूर्ण साक्षरता अभियान में उत्तरदायी अभिकरण कौन कौन से हैं। थर्टी सेवन दिया कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का परिचय दीजिए। थर्टी एट दिया है बेसिक शिक्षा परियोजना के उद्देश्य लिखिए। थर्टी नाइन दिया है प्रारंभिक शिक्षा के विकास हेतु संचालित कार्यक्रमों में किन्हीं चार कार्यक्रमों का संक्षिप्त परिचय दीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी दिया है प्रारंभिक शिक्षा को सुदृढ़ करने हेतु नवीन प्रयास पर विचार प्रस्तुत कीजिए। तो दोस्तों ये हमारे क्वेश्चन पेपर थे, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले। दोस्तों इसे सॉल्व करने का प्रयास करिएगा और अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। और थैंक यू दोस्तों।